इस साल 16 जन्वरी से शुरू होकर अप्रिल महिने के अंत तक भारत का वैक्सिनेशन कारक्रम मुख्य तह केंद्र सरकार की देख रख में ही चला। सभी को मुप्त वैक्सिन लगाने के मार्क पर देश आगे बढ़ रहा था। तरह तरह के स्वरूठे जैसे कि वैक्सिनेशन के लिए एज ग्रूप क्यों बनाए गए। दूसरी तरफ किसी ने कहा कि उम्र की सीमा आखिर केंद्र सरकार ही क्यों तै करें। कुछ आवाजे तो ऐसी भी उठी कि बुजुर्गों का वैक्सिनेशन पहले क्यों हो रहा है। बाती भांती के दभाव भी बनाए गए। देश के मिडिया के एक वर्ग ने इसे कैमपेण के रूप में भी चलाया। साथ यो काफी चिंतन मनन के बात इस बात पर सहमती बनी कि राज्य सरकारें अपनी तरब से भी प्रयास करना चाहती हैं तो भारत सरकार को क्यों इतराज हो और भारत सरकार इतरा क्यों करें राज्यों की इस मांग को देखते हुए उनके आग्रव को ध्यान में रखते हुए 16 जनवरी से जो विवस्ता चली आ रही थी उसमें प्रोग के तोर पर एक बढ़लाव किया गया हमने सोचा कि राज्य ये मांग कर रहे हैं उनका उत्सा है तो चलो भाई 25 प्रतिशत का काम उनके हवाले कर दिया जाए उनको दे दिया जाए स्वाबाव किया है एक माई से राज्यों को 25 प्रतिशत काम उनके हवाले कर दिया गया उसे पुरा करने के लिए उन्होंने अपने अपने तरीके से प्रयास भी किये इतने बड़े काम में किस तरह की कठिनाईयां आती हैं यह भी उनके धन में आने लगा उनको पता चला पूरी दुनिया में वैक्षिन की क्या स्थिती है इसकी सच्चाई से भी राज्य परिचीद हुए और हमने देखा एक तरफ मई में सेकंड वेव दूसरी तरफ वैक्षिन के लिए लोगों का बढ़ता रुजान और तीसरी तरफ राज्य सरकारों की कठिनाईयां मई में दो सब्ता बित्ते बित्ते कुछ राज्य खुले मन से ये कहने लगे कि पहले वाली व्यवस्ता ही अच्छी थी दीरे दीरे इसमें कई राज्य सरकारें जूरती चली गई वैक्षिन का काम राज्यों पर छोड़ा जाए जो इसकी वकालत कर रहे थे उनके विचार भी बदलने लगे एक अच्छी बात रही कि समय रहते राज्य पुनर विचार की मांग के साथ फिर आगे आए राज्यों की इस मांग पर हमने भी सोचा कि देश्वाश्यों को तकलीफ ना हो सुचारू रूप से उनका वैक्सिनेशन हो इसके लिए एक मैं के पहले वाली याने एक मैं के पहले सोला जन्वरी से अप्रिल अंतर तक जो व्यवस्ता थी पहले वाली पुरानी व्यवस्ता को फिर से खुल लागू किया जाए साथियों आज ये निर्णे लिया गया है कि राज्यों के पास वैक्सिनेशन से जुड़ा जो 25 प्रतिशत काम था उसकी जिम्मेदारी भी भारत सरकार उठाएगी ये व्यवस्ता आने वाले दो सप्ता में लागू की जाएगी इन दो सप्ता में केंद्रव और राज्य सरकारे मिलकर नई गाइडलेंज के अनुसार आवश्यक तैयारी कर लेंगी संयोग है कि दो सप्ता बाद 21 जून को ही अंतर राश्य योग दिवस भी हैं 21 जून सोमवार से देश के हर राज में 18 वर्षे उपर की उम्र के सभी नागरिकों के लिए भारत सरकार राज्यों को मुप्त वैक्सिन मुहया कराएगी वैक्सिन निर्माताओं से कुल वैक्सिन उत्पादन का 75 प्रतिशत हिस्सा भारत सरकार खुद ही खरीद कर राज्य सरकारों को मुप्त देगी यानि देश